समस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत श्वागत है हमारे चैनल सक्षिस प्लेस, इस वीडियो में हम आपको बताने बाले हैं सबसे ज़्यादा बोनस पे करने वाली सबसे ज़्यादा ग्रोथ वाली कमपनियां की लिस्ट दोस्तों यह बहुत-बहुत इंपॉर्टिन करें और अच्छा उसमें ग्रोथ हो क्योंकि जब ग्रोथ होगा तभी आपको हर चीज उसमें मिलेगा ग्रोथ होगा अच्छा रिटरन मिलेगा ग्रोथ होगा तो कमपनियां आपने रिजर्व को यूज करेंगी तो आपके बोनस पे करेंगी और जब रिजर्व होगा कमप या बलकुल debt free company है तो आपको चार चीज मिल रहा है पहला bonus मिल रहा है कि bonus पे करेगी ये company है debt free company है high dividend वाली company है high growth वाली company है तो चारो को चारो चीज मिलने वाले हैं आपको इसमें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो उसे पहले बता दे हमारी चैनल पर stock market और mutual fund से रहे बहुत सारे वीडियो है जिसे दा करके आप stock market और mutual fund के बारे में सीख सकते हैं तो जाइए देखिए और mutual fund और stock market और invest करना सीखिए और साथी साथ टेलिग्राम चैनल से जुनना मत भूलिएगा तो लगातार stock markets अपडेट रहने के लिए टेलिग्राम पर success place सर्च करना है और टेलिग्राम चैनल से जुर जाना है तो दोस्तो ये देखते हैं ये debt free blue cheap company है और साथी साथ ये आपको सबसे ज़्यादा bonus पे करने वाली सबसे ज़्यादा different देने वाली growth की संभावना जिसमें है और साथ ही साथ आपको debt free तो है ही different भी pay करेगी बोनस भी तो सबसे पहला है वो Reliance दोस्तो अब Reliance भच्चवली के है तो debt free हो चुकी है कि इसका planning थक 2021 तक debt free हो जाएंगे तो ये इतना investment आया इसके Jio platform में रिलाइंस जो है उसके जो parent company है मतब जियो इसकी subsidiary है तो वो Reliance को debt free बना दिया तो समझते हैं कब से कम तो 12 जो fund है मतब 12 investment आचको है जियो में तो इस तरह से Reliance जो एक debt free company बन चुकी है इसका PNC अभी 37 का है तो काफी reserve है इसके पास 4,26,000 करोर का तो जब ये अपने reserve यूज करना चाहेगी अपने expenditure पर तो क्या करेगी या तो bonus पे करेगी अपने shareholder को या तो different के रूप में ये company के आगे growth में यूज करता है तो bonus share पे करेगी तो समझते हैं Reliance काफी बहतरी stocks है तो आपको गिरावट में जब भी मिले तो आपको जरूर बाय करने चाहिए हम बार-बार Reliance के levels और target के बारे में आपको बताते रहते हैं तो जो वीडियो हमारे आते हैं different stocks के बारे में update के लिए वो वीडियो भी जरूर देखा किजिए उसके बार TCS इसके पास देखते हैं 78,000 करोड का cash और reserve है तो ये भी company क्या करेगी अभी जो pandemic situation है तो छोटी-छोटे company या तो बंद होने लगी वह से में क्या करेगा TCS उसको acquire करेगा तो इस cash को use करेगा तो क्या करेगी bonus पे करेगी अपने shareholder को या तो dividend के रूप में pay करेगी ऐसे भी IT company या काफी ज़्यादा dividend pay करती है 50 रुपिया हर साल लगवर TCS जो है dividend pay करती है अपने shareholder को समसकते हैं कितनी बहतरीन company है और इसका pay ratio 24 का है अगला है ITC इसके बास देखते हैं cash or reserve है 58,000 का debt free company है तो debt free company है भी मिल गया bonus pay करने वाली company है मिल गया dividend pay करने वाली company है आपको तो समसकते हैं आगे growth भी इसमें काफी ज़्यादा है ITC इसका dividend yield 5% है समसकते हैं जितना FD पे आप ब्याज लेते हैं उतना इसका dividend yield है ITC का 5% का इसका dividend yield है तो जितना FD पे आप ब्याज लेते हैं तो वो भी मिल गया आपको साथ-साथ growth भी मिल गया उसके बाद SEL Tech 38,000 करोर का company पास cash or reserve है debt free company है और अठारे का P.E. ratio है उसके बाद Infosys 73,000 करोर का company पास cash or reserve है debt free company है P.E. ratio 20 का है उसके बाद फटा-फट हम इस मतलब list को discuss कर लेते हैं आपको इस company के जो detail video है वो भी मिलेगे आगे चल करके हम इस सारे stocks पर individual video बनाएंगे उसके बाद अगला है हमारा Tech Mahendra 33,000 करोर का company के पास cash or reserve है debt free company है और P.E. ratio मातर 12 का F&D Supermart 12,000 करोर का company के पास reserve है 246 करोर का debt है तो आप समझ सकते हैं ये भी debt free company है एक तरह से हुआ जिसके पास 12,000 करोर reserve हो company एक large cap हो तो 246 करोर कोई debt नहीं होता वो company जब चाहेगी खतम कर देगे तो एक तरह से ये भी company आपके लिए virtually debt free company है और 111 का P काफी high P पर ये stocks मिला है काफी fundamentally strong stocks है ये उसके बाद टाइटन 7,000 करोर का company के पास reserve है और 626 करोर debt है तो ये भी company समझे एक तरह से debt free है ये large blue chip company है तो इसके पास जो इतना debt है वो तो कभी भी खत्म हो सकता है और 59 का इसका P उसके बाद लोपीन 18,000 करोर का company के पास reserve है तो हम हर sector से आपके लिए stocks लेका है ऐसा नहीं कि आपके लिए सिर्फ IT company ले लिए आप देखते है एभनी सुपरमार्ट रिटेल कंपनिया टाइटन जो एल्डी बिजनेस है वाचे का business है लोपीन फार्मा कंपनी है IRCT government कंपनी है 2000 करोर का reserve है debt free company है 52 का P है तो हर sector से हमने एक company लाया है आपको जिस sector में अच्छा लग रहा हो जिस sector में आगे growth लग रहा हो जो company अच्छा लग रहा हो उसको चुनिए और invest किजिए अगला 14 Asian Pant 8959 करोर का company के पास reserve और cash bank balance है debt free company है 58 का P ratio है उसका बाद हिंदुस्तान इंडिलिवर इसके पास जो cash और reserve है 12,832 करोर का company के पास reserve है debt company का 0 है और 73 का P है उसका बाद Pedilite company का जो reserve है वो है 4982 करोर का इतरा company का reserve है debt company का 0 है 59 का P है तो यह भी फेबी कॉल बनाने वाली कमपनिया है, हिंदुस्तानी लिवर, FMCG सेक्टर से है, SNPaint, आप तो paint सेक्टर से है, तो समझते हैं इसके जो paint से काफी famous है, तो हर company different different सेक्टर से है, इसलिए आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, यह विडियो और काफी महत्पूर्ण है, उसके बाद अगला है हमारा habits, habits भी देखते हैं, zero depth, और यह habits जो अपने customer को काफी ज़्यादा better return दिया है, long term investment में थी, यह भी 5349 क्रूर का company के पास reserve और cash है, और 48 का peer ratio है, तो यह भी company देखते हैं, यह हमारा क्या है, electric product बनाती है, electricity related product, तो हर company अलग अलग सेक्टर से है, डाबर, फिर किसे है, FMCG से, फोर्थ बाद 922 क्रोर का company के पास reserve है, debt zero है, उसके बाद 67 का company के peer ratio है, उसके बाद है, गोदरेज consumer 5,110 क्रोर का company के पास reserve है, debt zero है, 56 का peer ratio है, उसके बाद जो हमारा last है, इस list में, वो है marico, यह भी FMCG से, गोदरेज consumer यह भी एक तरस कही FMCG, डाबर भी FMCG, तो यह marico, जो reserve है company के पास, 3,455 क्रोर का, जो zero debt है company के उपर, और 42 का peer है, तो यह company थी, जो zero debt बाली company थी, जो आपको regular basis पा bonus देती है, साथ जिसमें आगे growth होए, और साथ जो आपको अच्छा खासा dividend pay करती है, एक साथ चार, एक साथ चार चीज़े मिल दे हैं, इन सारे stocks में, तो ऐसे stocks आपको जब भी market के correction में मिलता है, तो जरूर invest करें, तो उमीद करते हैं, वीडियो आपके लिए बहुत ही बहुत helpful रहा होगा, और वीडियो को like करना है, अपने दोस्तों के साथ अबस से share करना है, साथ ही साथ चैनल को subscribe करके बगल के bell icon को दबा लिजिएगा, और टेलिग्राम चैनल से जुना मत भोलिए का आथ, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में,